नमस्कार दोस्तों, YouTube channel ICT academy में आप लोग का स्वागत है। आज फिर से हम आप लोग के लिए National Scholarship Portal का पेमेंट रिलेटेड एक नया वीडियो लेके आया हूं। जहां पर पिछला एक दो वीडियो में हम आप लोग को बताए थे कि nsp scholarship में स्टूडेंट का एप्लीकेशन सेंड टू pfms पर पेमेंट हो गया। आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को स्टूडेंट का स्टेटस लाइव चेक करके दिखाऊंगा कि स्टूडेंट का पेमेंट Under Processing Bank के पास चल गया। जी हाँ फ्रेंड्स, अगर आप लोग अभी तक अपना स्टेटस को चेक नहीं किया है तो मैं आप लोग को आज एक नया तरीका बताऊंगा, थोड़ा सा ही डिफरेंट है स्टेटस चेक करने का, जिसमें स्टूडेंट का payment Under Processing Bank CBS show कर रहा। तो आप लोग कैसे चेक करेंगे, इस वीडियो को थोड़ा सा भी मिस मत कीजिएगा, नहीं तो आप लोग को नया तरीका भी पता नहीं चलेगा। आधा अधूरा देख रहिएगा तो आपको पता चलेगा कि पुराना ही चीज़ बता रहा है, लेकिन नहीं, आज के इस वीडियो में आप लोग को नया बताऊंगा जिसमें स्टूडेंट का एक्चुअली दिखेगा Under Processing Bank CBS है। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। उससे पहले चैनल पर अगर पहली बार आए, सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए नया नया स्कॉलरशिप रिलेटेड अपडेट हमेशा पाने के लिए। चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो को डिस्क्रिप्शन पे मैं स्टेटस चेक करने का लिंक भी दे दिया हूँ और वेबसाइट भी दे दिया हूँ, कैसे आप लोग चेक करेंगे। देख पा रहे हैं, पिछला वीडियो में हम आप लोग को बताए थे, अभी भी बता दे रहे हैं कि अगर हम लोग डायरेक्ट pfms पे अपना स्टेटस को चेक करते हैं तो यहाँ पर नहीं शो होता है, क्योंकि यहाँ पर अभी तक अपडेट नहीं किया, जो कि अपडेट कर देना चाहिए था। देख पा रहे हैं यहाँ पर pfms में अगर हम स्टूडेंट का स्टेटस को चेक करेंगे तो यहाँ पर शो नहीं करेगा, लेकिन मैं आप लोग को लाइव दिखाने वाला हूँ कि स्टूडेंट का स्टेटस बैंक CBS हो गया। ठीक है, कैसे चेक करेंगे देख सकते हैं। यहाँ से सर्च करेंगे तो यहाँ पर नहीं शो करेगा, यहाँ पर बताएगा payment not initiated for the beneficiary. तो आप लोग नया स्टेटस चेक करने का तरीका कैसे है, चलिए मैं आप लोग को आगे बता। पहले आप लोग अपना मोबाइल का प्ले स्टोर को ओपन कर लेंगे, गूगल प्ले स्टोर को। ठीक है, उसके बाद वीडियो को कंप्लीट देख लीजिएगा, फिर आप लोग स्किप कीजिएगा। उसके बाद उमंग ऐप को डाउनलोड करना। मैं पुराना वीडियो में, पिछला वीडियो में बता चुका हूँ उमंग ऐप का तरीका, उस वो तरीका नहीं बताऊंगा, दूसरा तरीका है तो आप लोग लास्ट तक जरूर देखिएगा। ठीक है, उमंग ऐप आप लोग को डाउनलोड कर लेना और इंस्टॉल कर लेना। मेरा ऑलरेडी इंस्टॉल है, पिछला वीडियो में आप लोग देख सकते हैं। जितना भी स्टूडेंट का नहीं है वो लोग उमंग ऐप को इंस्टॉल कर लेंगे और यहाँ पर सर्च करेंगे pfms। उमंग ऐप में नेशनल स्कॉलरशिप पिछला वीडियो में बताए थे, तो नेशनल स्कॉलरशिप नहीं सर्च करना। देख पा रहे हैं यहाँ पर नेशनल स्कॉलरशिप है, इससे हम लोग को अपना स्टेटस को नहीं चेक करना है। उमंग ऐप में ही आता है pfms का ऑप्शन, तो यहाँ पर शो करेंगे, देख सकते हैं मेरा सर्च किया हुआ है तो pfms आ गया। अभी हम उमंग ऐप के अंदर pfms से किस प्रकार सर्च करेंगे जो हम लोग का स्टेटस एक्चुअल में शो करेगा। यहाँ पर देख सकते हैं दो स्टेटस शो हो रहा है, नो योर पेमेंट स्टेटस और track your NSP payment status. ठीक है, तो हम लोग किसी एक में चले जाएंगे। नो योर पेमेंट स्टेटस में देख सकते हैं आपको अपना अकाउंट नंबर फिल करना है, nsp में जो दिए हैं बैंक नाम और अपना मोबाइल नंबर जो nsp में दिए हैं, या फिर ट्रैक योर nsp में nsp के एप्लीकेशन नंबर और मोबाइल नंबर को फिल करके सबमिट करना। मैं किसी एक को सेलेक्ट करता हूँ नो your payment status को। यहाँ पर स्टूडेंट का अकाउंट नंबर, बैंक नेम और मोबाइल नंबर को फिल कर देता हूँ। उसके बाद देखते हैं स्टूडेंट का स्टेटस क्या शो कर रहा है, मैं आप लोग को लाइव दिखा रहा हूँ। देख सकते हैं हम स्टूडेंट का अकाउंट नंबर, बैंक और मोबाइल नंबर फिल करके सबमिट किए तो स्टूडेंट का नाम भी आ गया। इस इस स्टूडेंट का नाम है आशिक अली। देख पा रहे हैं ये पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप और माइनॉरिटी अप्लाई किया था। उसके बाद जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे उसके बाद आपका शो करेगा, देख पा रहे हैं माइनॉरिटी वेलफेयर डिपार्टमेंट और यहाँ पर आपका शो करेगा Under Processing Bank CBS। देख पा रहे हैं स्टूडेंट लाइव दिखा रहा हूँ, Under Processing Bank CBS इस स्टूडेंट का पेमेंट हो गया जो कि उत्तर बिहार ग्रामीण बैंक है। देख पा रहे हैं नाम भी आशिक अली यहाँ पर शो कर रहा है। उसके बाद थोड़ा इसको ऊपर करेंगे तो यहाँ पर शो करेगा ऑर्गेनाइजेशन भी शो कर रहा और अमाउंट भी शो करेगा। देख पा रहे क्रेडिट ट्रांजेक्शन आईडी और अमाउंट यहाँ पर शो कर रहा। देख पा रहे इस स्टूडेंट का अमाउंट शो कर रहा है, ठीक है। इसी प्रकार आप लोग अपना स्टेटस को चेक करके देखिए आपका क्या शो कर रहा, Under Processing Bank CBS show कर रहा है या फिर नहीं। कमेंट में आके जरूर बताइएगा कि आप लोग को फाइंड हो रही है या फिर नहीं हो रहा। इस स्टूडेंट का फाइंड किए तो हो गया, आप लोग का भी आज नहीं तो कल दो तीन दिन में यहाँ पर अपडेट हो जाएगा। तो आप लोग वीडियो का डिस्क्रिप्शन वाला लिंक से भी डायरेक्ट pfms पे भी चेक कर सकते हैं, या फिर उमंग ऐप में pfms में, या फिर उमंग ऐप में नेशनल स्कॉलरशिप में भी स्टेटस को चेक कर सकते हैं। आप लोग का पेमेंट मार्च के लास्ट में या अप्रैल का फर्स्ट वीक में जरूर रिसीव होने का संभावना है। तो अगर ये वीडियो आप लोग को अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपना फ्रेंड ग्रुप के साथ शेयर कर दीजिए और चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर लीजिए नया नया अपडेट हमेशा पाने के लिए। चलिए मिलते हैं अब दूसरे वीडियो।